तो जैसा कि सात्व अध्याय में बताया जाएगा जीव तो परमिश्वर की सक्तियों में से एक है किन्तु है भगवान की और प्रकृति जो पदार्थ से भिल है संजोग वस परा प्रकृति या जीव आनादी काल से प्रकृति अर्थत अपरा के संपरत में रहा है जिस नासवान सरीर या भौतिक आवास को अप्राप्त करता है वो अने कर्म और उसके फलों का कारण है ऐसे बद्धवातावरन में रहते हुए मनुश्य अपने आपको अज्ञानवस रतात सरीर मानकर सरीर के कर्म फलों का भूग करता है अननतकाल से उपर जितिया अज्ञान ही सारीरिक सुख दुख का कारण है जो ही जीव सरीर के कारियों से प्रिथक हो जाता है ते होगा कर् हें जब तक महां सरीर रूपी नगर में निवास करता है तब वह इसका स्वामी प्रतीत होता है वह न तो स्वामी होता है और ना इसके कर्म और फलों का ने अता ही वह तो इस वह सागर के जीवन संगर्स में रत प्राणी है सागर की लहरे उसे उच्छालती रती किन्तु उसका वस नहीं चलता है उसके उद्धार का एक मत्रसादन है कि दिव्यकृष्ण भावनामरे द्वारा समदर के बाहर आए इसी के द्वारा समस्त असांति से उसकी रख्षा हो सकती है तो मु वांत की स्थिती उता रहे हैं वो क्या करते हैं ना आदत्ते कस्चित पापम ना चाएव सुकृतम विभू अज्ञानीन आवृतम ग्यानम तीन मुहयंति जन्तवा परमिश्वर्न ना तो इसी के पापों का ग्रहन करते हैं न तुन्यों को किन्तु सारे देराजदारी पारन मोग्रस्त रहते हैं जो उनके वास्तविक ज्ञान को अच्छा दित किये रहता है तात्परिवर्वपाज कहते हैं विभू कार्थ है परमिश्वर जो असीम ग्यान धन बल यस सौंदर यतफा याग से युक्त है वो सदय आत्मत्रिप्त और अपापुण से ओविचि रहता है वह किसी भी जीव के लिए विशिष्ट परिष्थिती नहीं उत्पन करता पितु जीव अज्ञान से मोहित होकर जीवन की ऐसी परिष्थिती की कामना करता है जिसके कारण कर्म पताफल के सरिंखला आरम होती है जीव पराप्रकृति के कारण ज्ञान से पूंड है तो विभू अपने सिमित सक्ति के कारण अज्यान के वसीद मूठ हो जाता है भगवान सर्व शक्तिमान है किन्तु जीव नहीं है भगवान सक्तिमान है लेकिन जीव ऐसे सक्तिमान नहीं है भगवान विभू अर्थत सरवग्य है किन्तु जीव अणू है जीवात्मा में इक्षा करने की सकती है, किन्तु ऐसी इक्षा की पूर्ति सर्व सक्तिमान भगवान बारा ही की जाती है, की जाती है, तब जीव अपनी इक्षाओं से महोगरस हो जाता है, तो भगवान उसे उसकी इक्षा पूर्ति कर दे लेते हैं, किन्तु किसी परिस्थित विशेस में एक्षित कर्मों और फलों के लिए उत्तदाई नहीं होते कौनी होते बगवान नहीं होते क्यों तुनों नहीं क्योंकि इक्षा नहीं की होती है अत्यों मोहगरस्थ होने से देधार जीव अपने को परिस्थिती जन्य सरीर माल लेता है और जीवन के छनिक दुख और शुक में भोग को भोगता है भगवान परमात्मारोप में जीव का स्चीर संगी रहते हैं फलतावे प्रतेग जीव की इक्षाओं को उसी तरह समझते हैं जिस प्रहार फूल के निकट रहने वाला फूल को सुगंद को भगवान हमारे इतने नजदिक हैं तो जैसे फू को पूरा करते हैं भगवान ग्रांड करते हैं शेंक्षिन करते हैं आपन सोची होत नहीं प्रभु सोची ततकाल हम सोचते हो नहीं होता है भगवान जो सोचते फटाफट हो जाता है तब एक्षाओं को पूरा करने में सरवशक्तिमान नहीं होता किन्तो भगवान चिन्ता करते हैं और उसे इस प्रकार प्रोत्साहित करते हैं कि भगवान को टाप्त करने कि उसकी च्छा पूरी हो और वह सदैव सुखी रहें अत्यों बैदिक मंत्र पुकार कर कहते हैं बगवा जीव को सुखा कर्यों में इसलिए प्रविड करते हैं जिसे वह उपर उठे हैं भगवान उसे असुख़कारियों में इसलिए प्रब्रवबृत करते हैं जिसे वह न रख जाये क्यों? क्योंकि उसकी इक्षा है थी, अब उसकी इक्षा को भगवान पुरी करते हैं जीव अपने सुख दुख में पॉंड़ते आशरित है परमिश्वर की एक्षा से वह स्वर गया नाग जाता है जिस तरह वायू के द्वारा प्रेरित वादल अत्ता देधारी जीव कृष्ण भावनाबनित की उपेक्षा करने की अपनी अनादी प्रावड़ती की कारण अप दी बना लिया जाता है अज्ञानवस जिम यह कहता है कि उसके भववन्दन के लिए भगवान उत्तरदाई है उसकी पुष्टी रेदान का सुत्र दो एक चौतिस भी करते हैं वैशम्या ना ग्रिनेटन साथ पेक्षात्वात यथा ही दर्शयति भगवान ना तो किसी के प अगर आ किसी मैटना यहाएं र वो को बाहर ने जाना तही यह कैसा लुजए लिए भगवान क capability करते हैं और हम बुरा अच्छा करते हैं प्रकृति हमें सही ओपती है कैसे जब भगवान सेंक्षिन करते हैं तो प्रकृति हमें सही होते हैं कुछ पुरादी को कर पाते हैं तो अभी कल या पर सो एक माता दी बुल वे थी की और जो उनके सामने भगवान थे तो उनको इंस्ट्रक्शन दे रहते हैं हमें इंस्ट्रक्शन कैसे मिलेगा तो उसका ये उस लोग बड़ा क्लियर बता रहा है कि भगवान नस्दीक तो अच्छा करें जैसे की कठाट पर चर्चा हुई थी द्रोग महराज को कुछ नहीं वालूं था उनको सिर्फ इक्षा थी कि भगवान को प्राप्ट करें तो अगर हम भी इक्षा करते हैं तो हमें भी वैसे ही सारा कुछ आरेज करके देगे हमें हमारी सुतुत्रता कहा है एक्षा करने हमें बहुत ध्यान रखना होगा हमारी एक्षा बुरी ना हो जाए जैसे बुलते हैं वैक्टी भाग भाग करके जंगल में पहुँचा तो उसको बहुत ज्यादा भूख लग गई थी तो एक बुक्षे नीचे था है तो वो सुचा कि यह बुक्ष कास इसमें आम होता तो खाते तो कितना अच्छा होता फड़ाट देखता है हम ही का तो बुक्षे है यह उतार करके खाना सुनू करता है तो आम तो तीन-चार खालिया आजू-बाजू मैं देखू क्या कि कोई औ और इंज का कोई बुक्ष हो जैसे आम का है और इंज मिल जा तो दिख रहा है जिसके नीचे बैठा हूं वो तो और इंज का ब्रिक्ष है फिर और इंज होता है वो भी खा लेता है फिर बोलता है कि फल तो हो गया लेकिन कुछ खाना पर नहीं आस-पास में कोई लोग रहत तो फिर दो सुष्टा है कि जंगल है यहां पर कोई शेरोर ना आ जाए तो जो सुष्टा है तो सेर भी आ जाता है और इसको खा जाता है तो क्या है वास्तों में वो जो पेड़ था वो था कल्प ब्रिक्ष आप जो कल्प ना करेंगे वहीं मिल जाएगा तो जब शुक्र ह है भगवान का कि अभी कल्प ने उपलब है अदर्वाज हम अपने को खतम कर लेते जाकर क्योंकि हमारी मुद्धी ऐसे ही दिसा में चलती है तो हम जो भी सोचते हैं जो भी प्रियास करते हैं उसके लिए भगवान ने हमें एक आइना दिखाया है कि तुम क्या चाहते हो त और जब कुछ एसा हो जाता है तो हमें ज्यान प्राप्त होते हैं आगे बताते हैं ज्यानेना तुद्द ज्यानम एशाम ना सिनमात्मन तेशाम आदित्या वत ज्यानम प्रकास यती तत्परम तत्परम बताते हैं किन्तु जब कोई इस ज्यान में प्रबुद्ध हो जाता है जिसे अविध्या का विनास होता है तो उसके ज्यान से सब कुछ उसी प्रकार प्रकट हो जाता है जैसे दिन में शुरुदि से सारी वस्तों में प्रकास मान हो जाती हैं जैसे जो लोग बताते हैं प्रभपाजी कि जो लोग कृष्ण को भूल गया है वे निश्चित रूप से महोगरास होते हैं किन्तु जो कृष्ण भावना भावी थे वे ऐसे नहीं होते भगवत गीता में कहा गया है ज्यान को क्या बुला था पहले सर्व ज्यान अगमी मतलब ज्यान को पहले नाव बुला था इसके बाद बुला था कि जैसे ही अंधिरा होता है तो हमें पता लगता है कि सब कुछ एक जैसा ही देखता है क्यों कि हमारी दृष्टी अपॉर्ण है वो बिना लाइट की कुछ नहीं देख सकते हैं लेकिन जब स्रुजी का प्रकास आता है तो हम देख सकते हैं हमारे सामी क्या कुछ है कहां कुछ खाना रखा हुआ है का हां पर गंदा चीज रखा हुआ है कारीबल है कर्सी है देख सकते है वैसे ही जब हम कोगद भावन भावित हो जाते है तो हर चीज को हम क्लिरिटि से देख सकते हैं जैसे हमारी जिवा जिसका जो wed anug Shri Intelli journey पता देगा कि susmen नमकम है स्ट्राउग नहीं अतना सेंस्टिव नहीं है वो अंतर भी नहीं कर पाता है तो चीज को एप्रोप्रियेटली एग्जेक्ट रूट से देख सकते हैं अब आगे बढ़ते हैं तद आत्मानम तद निस्ठा तद परायन गच्छंति अपुना वृतिम ज्ञान निर्धूत कल्मशा जब मनुश्य की बुद्धी मन स्रद्धा तथा सरण सब कुछ भगवान में इस्थित हो जाता है तो अभी वह पूर्ण ज्ञानद्वारा समत कल्म से सुद्ध होता है और मुक्टि के पथ पर अग्रशर होता है क्या बुरते है परफास जी तातपरी में परमद्व्य-सति भगवान कृष्णी ये सारी गीता इसी घुश्रा पर केंद्रित्थी की कृष्ण निस्री बगवान है ये समस्त वेदों का भी अभिमत है परत्त्त्व कार्थ पर्मसत्य जो भगवान को ब्रह्म परमात्मत्था भगवान के रुप में जानने वालों द्वारा समझा जाता है भगवान ही इस परतत्व की पराका स्ठान से बढ़कर कुछ भी नहीं है मतलब कृष्ण निराकार ब्रह्म को भी अनुमोदित करते हैं अता सभी परकार के कृष्ण परम सत्य परतत्व हैं जिनके मन बुद्धिश्रद्धा और सरण कृष्ण में है अर्था जो पुंत या कृष्ण भावना भाविट है उनके सारे कलमस धुल जाते हैं तो यहां में बताते हैं कि जो ऐसा सोचेगा जो ऐसा समझ रखेगा जो किष्ण भावना भावित होएगा उसकी द्रिष्टी किस तरह की हो जाती है वो हम अगले देखते हैं विद्याविना संपन्ने ब्रह्मणे गविहस्तिनी सुनिष्ट्यवस्वपाकेच पंडिता समदर्शिना ऐसे ज्यानी की द्रिष्टी समदर्शिवाली हो जाती है वह बिनम्र साधु पुरुष्ट अपने वस्तविज्ञान के कारण एक विद्वान तथा विनीत ब्रह्म चण्डाल क्या करता है वो कुट्ते का मांस खाता है। रगरता को किया बोलते हैं वह खुद में और जो उसकी मांस को खाए वह कितना रेकिन कुछ ZA flavourrows उसको ये तरह का देखता है क्यों देखता है क्यों कि कि वह आध्यात्मिक द्रिष्टिकोण हो जाती है उसकी फिर वो गाय हाथी कुटा में भी कोई फर्क नहीं देखता है गाय क्या होती है उस सत्वगुन में होती है घास खाती है और दूद देती है एक एक्सपेरिमेंट किया गया था गाय को कि गाय का दूद में कोई खराबी आ सकती है कि नहीं आ सकती है थोड़ी थोड़ी जहर की मत्रा उसमें देने जान दिया गया कि उसके दूद में जहर की मत्रा कैसी आती है गाय मर भी ना जाए एक्सपेरिमेंट भी करना है वो थोड़ी थोड़ी जहर की मात्रा उनको बोजन में देते गए देते गए देते गए एक वहिना तक देते गए लेकिन दूद में जहर की एक थोड़ी मात्रा भी नहीं आई बाद में दिखा गया कि गउ के जो गर्दन है वहां पर पूरा निला मिला हो गया तो इस एक्सपरिमेंट से, हलागी बहुत अच्छा एक्सपरिमेंट नहीं है, लेकिन लोगों ने किया, तो इससे क्या पता चलता है, कि जो कुछ भी आप देते हैं, वो गाये खाती हैं, लेकिन जो दूद देती हैं, उसमें तन्य के भी कोई कमी नहीं होती है, तो यह होता है, तो जो दिहात्म गुद्धी से ऊपर उड़ गया, जो अध्यात्मी दृष्टी कोड़ रखता है, उसके लिए ब्रामोण, गाये, राती, कुटा और चैनल में, वो सबको समान दृष्टी से देखता है, समान दृष्टी कारती यह नहीं है, कि समान विवहार करने लग जाएगा, गोबर से सुद्ध होता है, तो वो कुट्ते का भी मल से सुद्ध करने लग जया, ऐसा नहीं, विवहार में अलग-अलग रखता है, लेकिन सब के अंदर जो परमात्मा का वास है, वो सब में परमात्मा को देखता है, और उनसे विवहार अलग-अलग करता ह लेकिन उनको इज्जत में कोई कमी नहीं करता है कि पार्फरी बड़ा सा है तोड़ा से पढ़ लेते कृष्ण भावना भाविद्व्यक्ति योनी या जाती में भेद नहीं मानता समाजिक द्रिष्टी से ब्रह्मण जंडल भिन भिन हो सकते हैं अत्वा योनी के अनुसार का कुट्ता हाथी विन हो सकता है किन्तु विद्वान योगी द्रिष्ट की द्रिष्टी में वे सरीर गत भेद अर्थहीन होते हैं इसका कारण परमिश्वर से उसका संबंद है और परमिश्वर परमात्मारोप में हर एक के हिर्दय में इस्थित है यह हम इसकॉन में कैसे दे यह बिहारी है यह गुजराती है यह पंजाबी है यह सब भेद भाव नहीं रखा आप इसको में जाएंगे तो किसी से यह नहीं पूछेंगे कि आप कहां से है प्रहूजी आप तरे हैं प्रहूजी यह आपने कुछेंगे आप उसक्त je आप मायापूर से हैं क्या प्रभुजी आप चेंडीगर से हैं क्या प्रभुजी आप प्रत्ना से हैं मितलब वो कौन से इस कौन से आप कनेक्टरे तो नहीं कुछ लेते हैं अधर्वाइस और कोई भी भाव नहीं होता है चाहिए पांच साल की बच्ची हो या साथ साल की स्थ्री वो सब को माता दिने हैं तो सब को क्लास के बीच में बाद में बात कर लेंगे तो प्रभुपाद जी की द्रिष्टी इस तरह की थी उन्होंने अपने समुदाय में इस तरह का रखा वो किसे को नहीं बोलते कि आप किस जाती के हो ब्राह्मन हो तो भी आप पूझा करना उन्होंने ऐसा अरखा कि सुद्धता मेंटेन करो और भक्तिशास्तरी कोर्स कर लो ब्राह्मन हो जाओगे आपके ब्राह्मन में दिक्शा के हो जाएगे कौन भोजन बना रहा है उच्छत्रिय बना रहा है वैश्य बना रहा है कोई भेदवाव नहीं रखा क्यों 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 कि यह जो है यह वर्णासरम सिस्टम है और जो भक्ति है वर्णासरम सिस्टम से उपर की जीर है और भक्ति में सब का अधिकार है क्योंकि भक्ति किसकी कर और भगवान के संतान है भगवान के पास जाने में किसी के लिए कोई रोग था नहीं है आगे चलते हैं इहाइवत इहाइवत जिता सरगा एशाम सामे स्थितम्मना निर्दोशही समम ब्रह्मा तसमात ब्रह्मनी तेस्थिता जिनके मन एकत्व तथा समता में स्थित है जिन्होंने जन्म और तथा मिर्दियों के बंदनों को पहले ही जीत लिया है वे ब्रह्म के समान देरदोश हैं और सदा ब्रह्म में ही स्थित रहते हैं जिनकी दूत्र मुद्धी कोदू के तमगे वो ब्रह्म मुद्धी में चले गया हैं जैसा कि उपर का गया मानसिक सम्नता आत्म साख्षात का लक्षण है जिन्हों ने ऐसे वस्ता प्राप्ट कर ली जिने बहुतिक बंदनों पर विश्यस्त्यास जन्मित्था मृत्यों पर विजय प्राप्त किये हुए मानना चाहिए जब तक मनुष्य शरीर की आत्म स्वरूप मानता है वह बद्ध जीव माना जाता है जिने जो ही वह आत्म साक्षात्यार द्वारा समचिक तता कि वस्ताग उप्राप्त कर लेता है वह बद्ध जीवन से मुक्त हो जाता है दूश्य शब्दों में इस इस बहुतिक जगत में जर्म नहीं लेना पड़ता है अपनी अपी तो अपनी मृत्यों के बाद वह अध्यात्मी क्लोप हो जाता है वह उपर के प्याने पे जाता है भगवान निर्दोश है क्योंकि वह आसक्तित्ता ग्रिणा से रहित हैं उसी प्रकार जब जीओ आ सकती त्था घ्रणा से रहित हो जाता है तो वह भी निर्बोस बन जाता है और व्यकुंड गाने का दिकारी हो जाता है, ऐसे वक्ति को पहले से यह मुक्त मानना चाहिए, तो ऐसे वक्ति जो ऐसे भाव रखते हैं, जैसे जान दुसको देखता है, तो वह इस द्वयत से मुक्त हो जाता है और चुकि भगवान इस द्वयत से मुक्त है, तो हम भगवान की आरादना करते हैं, भगवान की गलीला के बारे में सुनते हैं, तो हमारा जो जो कारेक्टर है, हमारे जो आजार में वहारे उस तरीके के होते जाते हैं, और हम मुक् ब्रहते के तरों बढ़ते हैं तो उनकी लक्षन क्या है यह आगे बताया है पर्भपाजी ने पर प्रहरसीक प्रिय प्राप्यम्-दिता प्रप्य चा इस्थित हाँ जो ना तो प्रियवस्तु को पाकर हरसित होता है ना अप्रिय को पाकर विचलित होता है जो इस्थिरबुद्धी है जो मोहरेथ है और भगवद्विद्या को जानने वाला है वह पहले से ही ब्रह्म में इस्थित रहता है तो तो वह कुछ अच्छा मिल गया तो हरसित हो गया जो बॉरा मिल गया तो वह बढ़ा करके बैड़ गया ऐसा नहीं दुछ पर में कई बार ऐसा होता था कि कुछ बहुत अच्छा डेस बनाए घर में तो मन प्रुफ लोगारे बनता था ममी बताती थी कि जो मिले उसको खा लो मिल गया उतना काफी है कितने लोगों को ये भी नहीं मिलता है तो आप लोग जो मिल रहा है उसमें संतोश होना चाहिए और उसको ग्राइन करना चाहिए भगवान ने कोई भी अच्छा चीज बुरा चीज में बनाया, भगवान ने सब अपने बच्चे के लिए सब मता-पिता अच्छा ही चीज देते हैं, तो भगवान ने हर चीज आपको अच्छा ही दिया है, अब आपके ट्रेश्ट बर्ड को पसंद नहीं, लिकिन आपको शर नहीं होता, बुरा देख करके कोई विचलित नहीं होता, वह ज्ञान को प्राप्त किया हुआ सब्जा जाता है, जो स्थिर बुद्धी है, वह मुहरहित होता है, उसको प्रियवस्तु से हस नहीं होती, और प्रियवस्तु से कोई विचलित नहीं होता, और वगवद विद् प्रशनता होती है ना शरीर की स्थाई मानकर आत्मा के अस्थित्तों को ठुकराता है वो समझता है कि आत्मा है वो हमेरा जार हने वाला है इसका कोई कुछ नहीं बिगड़ सकता और सरीर बिगड़ने वाला है इसको रोक नहीं सकता तो क्यों जो अस्थाई है उसके पीछे हम छोड़े करके जो सरीर जो अस्थाई है उसके पीछे लगे हैं तो इस ज्यान के चार पर ब्रह्म से हर बात में तदातार होने का कभी यतन नहीं करता, इसे ब्रह्म साक्षातकार या आत्म साक्षातकार कहते हैं, ऐसे इस्थिर बुध्धी कृष्ण भावना मृत कहलाती है, आगे एक कैस्वास लोग देखते हैं, ब्रह्मस परसेश असक्तात्मा विन्दती आत्मनी यत सुखम सह ब्रह्मयोग यतात्मा सुखम अक्षयम अस्नूते ऐसा मुक्त पुरुष भातिक इंद्रे सुख की और आकृष्ण नहीं होता, अपितु सदैव समाधी बिराकर अपने अंतर में आनन्द का अनुभो करता है, इस प्रकार स्वरूप शिद्य व्यक्ति परब्रह्म में एक आगरचित होने के कारण असीम सुखम भूगता है, ब्रूप शिद्य व्यक्ति परब्रह्म में बताते हैं, यह नहीं कह रहे हैं कि हमारे मन में काम की भावना नहीं आती है, यह नहीं कह रहे हैं, थूखते हैं, स्पिट आफ कर देते हैं, तो यह हमें सीखना चाहिए, बताते हैं, मैंने दूसरे ध्याय में आथा सायन कि आप पुर्यमानम अचला प्रतिस्था समुद्रवापी प्रविशंती अद्वत अद्वत कामान प्रविशंती सरवेच ससांति मापनोती नकाम कामी, जैसे नद्या लगाता हार समुद्र की तरफ और समुद्र में मिलती रहती है, लेकिन समुद्र ऐसे बॉखलानी जाता हुआ, को इस तो पंधरा नद्याय आ रही हैं, गर्मी के दिन में तो ठोड़ी ठोड़ी पाड़ी आ देटी तो बहुत जादा जादा आ रही है नहीं वो जैसे वेसे बना रहता है और नद्ल्या आते रहते उसके उपर सा कोई प्रवाम नहीं होता, वैसे ही कामना हमारे दर आती रहेंगे, वो रुखेंगे नहीं, लेकिन हमें कामी नहीं नहीं बनना है, ठीक है? आगे चलते हैं, वाइस्वास लोग है, यह संसपर से जाब होगा, दुखे योने एवते आदियंत्वंत कौन ते आनते शुरमते बुधा, बुद्धवान मनुष्य, दुख्य कारणों में भाग नहीं लेता, जो कि भाते किन्वियों के संसक से उत्पन्न होते हैं, है कुंते पहुत रहे हैं, ऐसे वो का आदित्था अंत होता है, अता चत्तुल रेक्ति इसमें आंदन नहीं लेता, प्रभपादी बताते हैं, बहुतिक इंद्रियों के स्परसे उत्रूत है, जो नास्वान है, क्योंकि स्रियन स्वयम नास्वान है, मुग तात्मा किसी नास्वान बस तुम्हें रूची नहीं रखता, तो कोई भी चीज जिसका आदि है और अंत है, जब सुरुआत है, तो उसका अंतनिश्चीप है, तो जिसके मिलने से सुख हुआ, उसके बिछड़े से दुख जरूर होगा, जैसे gr brightesties है, जैसे हम है, celebrities भी हम जैसे स्टार्टिंग भी होता लुक है, तो सुखते हैं कि अगर हमारे को दस लोग पूछे, पचास लोग पूछे, जब line लगाए सबसे liking मिले हमें, तो बहुत आनन्द आता है, लेकिन आनन्द आते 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 तो ऐसा हालत हो जाता है कि उनों का बाहर निकलना भी मुस्केल हो जाता है वह बाहर जहें से निकलेंगे वह सुचेंगे कि चलो मैं दोड़ पे ठहल के आता हूं तो क्या होगा कि उनके आज बाद उमें लोग ही कर्ठे हो जाएंगे मेरे को एक फोटो लेना है मेरे को बात करनी है मेर प्रतिक संसार में जब प्रसंसा मिलती है पहले तो नहीं थी अब मिलना शुरूए जिसका मतलब है कभी न कभी नास्त भी होगी तो यह जो टेम्परेज चीज़ है जो बुद्धा जो बुद्धिमाल मुद्श है उसमें भाग नहीं लेते पद्व पुराण में कहा गया है योगी जन्त परमसत्य में दमन करते हुए अच्यंत दिव्य सुफ्टाप्त करते हैं इसलिए परमसत्य को ही राम कहा जाता है तो राम मतलब जो परमसत्य है लिए हमें समझ में यह आती ही नहीं है समय में कि यहां से सरीव से चले जाते हैं तब लग में गोलते हैं राम नाम सत्य किसी के विवाह में आकर कIES बूल दो और में यहां पर थोना मतलब जाने सप्रों सत्य जलेगए पर भी होता कि पहले राम में चाहिए भागवत में एक प्रशंग आता है लुए लुए लिश्व देव अपने पुत्रों को बताते हैं नायम देव देभाजा न्री लोका कस्थान कामान हर्ता बिढ़ भुजाये तपो दिव्यम पुत्रकाइनसत्वम सुद्डएत यस्मात ब्रह्मसक्यम त्वनंतम हे पुत्रों इस मनुष्य योनी में द्रिय शुख के लिए अधिक स्रम करना ब्यारत है ऐसा सुख तो सुखनों को भी प्राप्त है इसकी अफिक्षा तुम्हें इस जीवन में तप करना चाहिए जिससे तुम्हारा जीवन पवित्र हो जाए और तुम असीम दिव्यशुख प्राप्त कर सको यह बड़ा इंपर्टेंट है जाते हैं सुबह से साम तक गदा मुझूरी करके पूरा ठारा घंटा ओबर टाइम कर रहे हैं यह कर रहे हों कर रहे हैं और सब लाग करके फिर हम धन कोई कठा करते हैं तो बोलते हैं कि अच्छा प्रोबर्ब है कि पहले आप सरीर का नास करके धन कमाओ और जब धन बहुत जमा हो जाए तो उससे सरीर के लिए जाकर के सब डॉक्टरों को घेट दे करके आ जाओ तो कमाया किसलिए था इस लिए हमें मिनिमम जो हमारे जीवन यापन के लिए उतना के लिए प्रयास करना चाहिए और रेगुलेशन में कि हाँ इतना काम करने का है इतना बिजनेस के लिए है और इतना भक्ति के लिए हमें भक्ति के लिए और अपने सरीर के लिए भक्ति के लिए सेवा के लिए हर चीज़ के लिए बैलें इसके लिए लगे रहे कल अठार गंटा उसके लिए लगे आई ऐसा कुछ में होने वाला है अत्ता जो यथार्त योगी या दिव्य ज्यानी है वे इंद्रिया सुक्कि और आकरिष्ट नहीं होते क्योंकि वे निरंतर भवरोग के कारण है यह आकरिष्टा क्या है किसके आरण है वे भवरोग के कारण है जो भौतिक सुक के प्रति जितना ही आ सकते होता है उसे उतनी अधिक भौतिक दुख मिलता है आगे परते हैं तेश्वां सक्रोती एवा इहया सोड़ं पाक्सरीरा विमोक्षणात कामक्रोधा उद्भवा बेगम सायुक्तासा सुखी नरा यदी वेग कोुई मैंुष्णी वे में समर्त होता है सुखी से सकता है कोई आटम सक्षात क क्याओं पर अगर्यों चाहता है तो उसे बोधिक इन्रियों के वीर्ट को रोकने का प्रयापने करना चाहिए है वाँनी वेग उपस्त वेग और ज्यवा बिग प्रित्वी को सेश्य बना सकता है आज के जो गुरू तथाकति फिर्ट कहीं देखने को मिलते है उनमें अगर हम क Choose दंदर यह करना है हमें सीखना है कि हम कैसे अपने वेग को अप्रयास करें कि है कि सिर्फ बोलने से कंट्रोल हो जाएंगी बहुत मेहनत तंदा बढ़ता है बहुत कुछ उसमें इक्षा लगानी होती है पर हम प्रियास करें जो व्यक्तिन इंद्रियों के वेको तदा मन को वस्मे करने में समर्थ है वह गो स्वामी या स्वामी कहलाता है वह मतलब इंद् जीवन बिताते हैं और इंद्रियों के व्यक्रों का तेरा स्कार करते हैं बोट ईक्षाए है है कि फटा फट हो जाएगा बहुत मेनत लगता है जो ऐसा कर सकता है वह स्वरूपसित दमाना जाता है और आत्मसाक्षात कार की वस्था में वह सुखी रहता है समय हो गया है 10-15 में इसको क्योंकि मैं बहुत पीछे चल रहा हूं माता जी का इंस्ट्रक्शन था कि अब तक अध्यात पाच पूर्ण हो जाएगा चाहिए आगे चलता है यो अंत सुको अंतरा लामस तंता रामा तथा अंत जोतिर के वया सायोगी ब्रह्म निरवानम ब्रह्म भूता अधिगच्छती जो अंताकरण में सुक कानुभव करता है जो करमट और अंताकरण में ही रमन करता है जिसका लक्ष अंतरमुखी होता है वह सच्मुच पूर्ण योगी है वह परब्रह्म में मुक्ति पाता है और अंततोगत्पा ब्रह्म को प्राप्त होता है जब तक मनुष्य अपने अंतकरन में सुखतान वह नहीं करता तब तक भला ब्रह्म सुख को प्राप्त कराने वाला बायक्रियाओं से वह कैसे छोड़ सकता है अपने अस्तिक्तों को समझता है और उसमें ही वह लगा रहता है है और फृष्ण भावना भावीत में अपनी बात बताओं कि जब तक कौन से हुए थे भक्ति क्या है नहीं समझा था तो एक बात स्वताही जवान पे होती थी मैं तो बॉर हो रहा हूं क्या करो मैं तो बॉर हो रहा हूं लेकिन जब से भक्ती में आये, अब बोर वाला सब्द जीवन से हट गया है, क्यों? क्योंकि मारे पास बहुत सारे काम है, माल लिजे किसी का वेट कर रहे है और ओ नहीं आ रहा है, माल लिजे आधर गंटा वेट करना पड़ा है, हमें कोई तक लिप नहीं होती है, चलो उसको जब आना है आने दो, हमारे पास सादा गंटा है, हम कर लेते हैं, कभी ट्रेन से जाते थे, कमी माल लिजे, बहुत लंबा शफर हो गया, आज गंटा, दस गंटा ट्रेन में ही भी इताना है, तो क्या करें? कुछ कर नहीं सकते हैं, बहुत अच्छा समय होता है, उसमें अब आज बढ़ने का समय खतम हो गया तो अगर हम ऐसे ब्रह्मवसुख के अनुभवव को प्राप्त करते हैं तो हमारा भगवत धाउग जाना निश्षी तो हो आता है आगे बताते हैं लबंते ब्रह्मा निरवाणम रिश्य चिरकल्मशा चिन्नम वैधा आत्मन सर्व आत्मान सर्व भूतो हिते रता जो लोग संसे से उत्पन होने वाले वैद से पर हैं जिनके मन आत्मस्त जीवों के कल्यार कारण नीमें सद्याव ब्येस्त रहते हैं और जो सम्हस्त पापो से रही थे वे ब्रह्म निर्मान को प्राप्त होते हैं। हारे क्रिछना शमा करें माता जी क्या करें भी continue कर सकते हैं पाफ साथ मिन्ट क्या या कल करें प्रभु जी कल करते हैं कल करते हैं ना ठीक है माता जी पर बहुत जादा अन्नेंडी हो जाता है हां माता जी मुझे भी ऐसा ही लगा क्योंकि ये जो माता जी का इंस्ट्रक्षन था ये था कि पूरा नहीं पढ़ना है नहीं पढ़ना है लेकिन माता जी परभपात जी ने इतना अच्छा लिखा है ना कि मैं अपनी बाद बताओं मेरे को तो छुड़ने के इक्षा नहीं होते लेकिन समय का भी schedule है उसको भी नहीं तोड़ सकते हैं जी प्रभुजी लेकिन प्रभुजी सभी devotee को books पढ़नी चाहिए और इसका जो परपट है वो बहुत सुन्दर है सभी लोग पढ़िए पढ़कर बहुत आनंद आता है रियल लाइफ एक्जामपल्स लिए है प्रभुजी ने जी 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 नाताजी बल्कुल जी नाताजी तो हमें और ये चिप्टर थोड़ा सा कथिन भी है तो इसमें हमें इसको तो हमें जरूर पढ़ना चाहिए और ज्यादा पढ़ना चाहिए क्योंकि यह अनुभाव का चीज है तो जब तक हम दानेंगे नहीं अनुभाव में नहीं उतार सकते हैं ठीक है ना हमने कहां विराम दिया 25, 29 तक है चार असलोग है इसके बाद हम आगे पढ़ेंगे ठीक है बता जी तो यहां पे विराम देते हैं किसी का कोई प्रस्त हो कुछ कहना हो प्लीज रेज यॉर हैंट अगर किसी का कोई कुछन है या कुछ डाउट है या कुछ कॉंप्लीमेंट है या आप बैसे जो भी कुछ एड़ाउन करना चाहे तो प्लीज बता सकते हैं हरे कृष्णी हरे कृष्णा प्रोगुजी मुझे पूशना था कि जैसे बोलते हैं कि आत्मा जो है जलाई नहीं जा सकती और यह मतलब वो है वो शाश्वत है तो यह हमें जो दुख सुख मिल रहे है तो इनका प्रभाव क्या आत्मा पर नहीं पड़ता क्योंकि दुख तो हम मन से ही ले रहे ना और सुख भी हम मन से ले रहे हमारे आत्मा के साथ में है मन चित्त बुद्धी और अहंकार ठीक है ना तो मन जो कारिये करता है उसका फल मन को मिलेगा या नहीं मिलेगा और आत्मा मन के साथ अटैस्ट है तो आत्मा को भी क्योंकि उसके मन ने ऐसा करने का किया है तो उसको इसका फल भी मिलेगा क्योंकि इक्षा किसने करी मन ने करी और मन को किसने लाउग किया है आत्मा के साथ है चिपका हुआ मन इसलिए हम इस भौतिक संसार में हैं ठीक है और अगर अगर हम मारा मन सुद्ध हो जाए अगर यह जो बता रहे हैं पाजी जो कर्म को समझ ले कि हमें द्वाइत में नहीं फसना है हमें दर दर नहीं बिचलना है अगर यह समझ ले तो वो अद्वाइत हो जाएगा वो भवान के गुण जब आ जाएंगे तो वो मुक्त हो जाएगा आत्मा ही तो बंधन में है कल किसको मुक्त होना है आत्मा को ही तो होना है आत्मा का गुण तो प्रमात्मा वाला है लेकिन उसके कर्म ने उसको बान रखा है ठीक है जैसे प्रभु जी ये बोलते हैं कि कई बार हम सतंग में भी सुनाएं या लोगों से सुनाएं कि अपने आपको दृष्टा भाव से देखो या तीसरे परसन की तरह देखो अपने आपको तो आप अपने कर्मों को सुधार सकते हैं पर हम दोखते हैं कोशिश भी करते हैं पर ऐसे इंप्रूव कैसे हो सकता है और ज्कूलजा पादा जी, जैसे देखी हम लोग सब एक लेबल में बैठे हुए हैं, ठीक है न, मालेजी कटा कर रहा है, और हम लोग सब एकस दक यापनोगे बैठे हैं, तो हम जब वहां को उटा आगे देखते हैं, तो हम उपो को दो चार, दस लोग नजराते हैं, ठीक है न, उड़ जाएगा तो और लोगों को ज़्यादा देख पाएंगे तो अपनी लेबल जैसे जैसे हम उचा उठाते हैं वैसे वैसे जो प्रॉब्लम से हैं वो छोटी होती जाती हैं ठीक है ना तो अपने एस्तर को बढ़ाना है हमें बढ़ाने से क्या होगा हम चीज को वास्तव को बढ़ाएंगे वो मतलब जाप करके बुक्स पढ़के जी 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 साधना में दुरुणता ला करके तो हम हाइर टेस्ट देंगे मन को तो लोवाला को अपने आप छोड़ देगा जैसे हमने कल बात किया था ना कि एक तरीका है कोई वस्तू नीचे है वो बहु मुल्य है क्यों कि हमारे हाथ में एक ग़चा भी ठा कराब भी ठा मतलब एक कोई फ़ल ठा उसके साथ में एक सोने का हार भी था हमारे हात से हार गिर गया अगर हम आर को उठाने का प्रयास करेंगे नीचे जो उससे कम value वाला समान जो हाथ में था वो अपने आप गिर जाएगा अगर हम उसको छोड़ने का प्रयास करेंगे तो बहुत effort लेगा छोड़ने में जैसे बाली जी सब के जीवन में कमी होती है अब हम प्याज जशुन ठाते हैं माल से मदीरा खाते हैं लेकिन क्या बता है कि प्रवपाज जी कौन के स्थापना करी थी तो संबंदर सी भाव से किया था क्योंकि प्रवपाज जी जानते थे कि उनका मैंने सरीर वाला दृष्टी नहीं था उसमें आत्मा वाला दिश्टी था उन्होंने किसी को मनानी किया सरा पीते हो भगवान का नाम लो स्मैक गंदा पीते हो भगवान का नाम लो जब भगवान का नाम लोगे तो तुमारा ये जो असुद्धी अपने आप खतम हो जाएगा अगर चाहोगे कि असुद्धी पहले कर लो सुद्धित्ता पहले कर लो तब भगवान का नाम लो ऐसा कभी नहीं आने वाला है एक प्रभु जी बता रहे थे डिसकस कर रहे थे आप इसको अधरवाज नहीं लिजएगा एक भकत है इसको एक गाते हैं मैली चादर ओड़ के प्रभूत मैं अद्वार तुम्हारे के आऊँ तो यह लाइटर मोड़े बोल दे थे कि यह तो ऐसा ही होगा जैसे कोई बोले कि डॉक्टर साहब मैं तो बीमार से क्रसित हूँ मैं बीमारी लेकर के आप पस कैसे आऊ मैं बीमारी से दूर हो जाएगी तब मैं आपके पास आऊँगा तो फिर डॉक्टर बोले खा कि फिर आऊगे किसलिए मेरे पास मैली चादर है इसलिए तो बगवान के पास जाना है मैला चादर साफ करने के लिए तो जाना है बगवान सुद्ध है वर्गवान के संगति करोगये मचादर अपने आप साप होने लगाएगा यानि हमें मतलब जो माया है या हमारे आसपास गलग चीजहें हैं उन से उपर उठके जब हम इस जर्नी पर का प्रयास करना है प्रयास क्योंड नामनस्ट। प्रवू क्या बोलते हैं आप जो कर रहे हो करते रहो बस एक माला हरे कृष्ण का जोड़ लो इसके बाद पता लए दो मान लीजिए एक घर में एक आदमी के रहने का जगा है दो आदमी रहागा क्या करेगा जो रहे जाएगा जो बीख होगा भग जाएगा है या नहीं अगर हमारे पास एक सराप इन के नाम को बाहर कर देगा या भगवान का नाम सरबाब को बाहर कर देगा है या ने जी है बहुत बहुत धन्यवाद प्रभुजी नहीं जानना चाहरा था कि जैसे इशोप निशद जब हम पढ़ते हैं तो उसमें कहा गया है आत्मा के वारे में कि अव्यभारम अचिंत्यम अलग्छडम जए जब आत्मा ऐसी है कि जो न उभव फ्रग्यम है न जिसको हम चिंतन कर सकते हैं न जिसको हम लच्छड में देख सकते हैं तो ऐसी आत्मा पाप में कैसे लिप्त हो सकती है ठीक है प्रभुदी एक तो उसका करेक्टर हो गया ठीक है ना ये एक तरफ गुण की बात कर दें प्रभुदी दूसरे तरफ मात्रा की बात कर रहे हैं ये साब गुण है और ये विदें हमने भगवर्ण गीता में भी ये पढ़ा था कि ये ना इसको कुछ हम नोख नहीं कर सकते हैं न काड सकते हैं न जिल सकते न सुखा शकते ये ठीक है लेकिन ये अब यही आत्मा तो जाकर कि पहले मनुष्य में थी मनुष्य से कुट्टे में, कुट्टे से सुवर में, सुवर से ये सब योनी भी तो प्राप्त कर रही है तो इसका गुण है क्योंकि ये भगवान का अंस है लेकिन ये क्या गलती क्या करी इसने इसने मन को अपना माना हुआ है, सरीर को अपना माना हुआ है सर जी बताते हैं जैसे मानली जी नारियल है ठीक है नारियल जब उसमें खुपड़े में चिपका हुआ है अगर आप उसमें नेल मारेंगे काटी लगाएंगे तो क्या होता है कि काटी जो है उसके खुपड़े को भी छेद करता है और नारियल को भी छेद कर देता है लेकिन क फिला रहे हैं उसको तो आपको पता लग रहा है कि नारियल खोपड़े से अलग हो चुका है अब उसमें अगर नेल मारते हैं तो वो खोपड़े चुकी दूसरे तरफ है उसे उपर असर नहीं होगा तो जैसे ही हम आत्मा से मन बुद्धी अहंकार चिपका हुआ है तब वो चुका है उस तरीके से काम करता है क्यों क्यों कि उसने इसको अपना माना हुआ है और यह जो मन बुद्धी अहंकार सब ने सरीर के साथ चिपका हुआ है तो उसी को देहात में बुद्धी कहते हैं तो आत्मा ओरिजनली तो प्योर है इसमें कोई दोरा नहीं है यही को कस्ट हो रही है तो किस को कस्ट हो रही है आत्मा को कस्ट हो रही है हाला कि आत्मा को कस्ट होती नहीं है क्योंकि वो परमात्मा का अंसे है लेकिन अभी चुकी वो इंडल्ज है वो अपने को सरीर मान बैठा है जैसा समझिए कि हम बैठ करके कुछ वारता कर रहे हैं और अखबार में बहुत सारे खबर होते हैं, खाना खाते समय देख लिया कि वहाँ पे ट्रेन एक्सिडेंट हो गई, दोसो लोग मारे गाए, अच्छा अच्छा हो, नहीं नहीं, दोसो नहीं होंगे, ज्यादा होंगे, अखबार वाले थोड़ी कम देते हैं, और इसके बाद खा हो गया फिरम क्या करते हैं, खाना फेक करके भागते हैं कि नहीं उसके तरफ में, अरथाच हम जिसको अपना मानते हैं, हम उसके प्रति आसक्त हो जाते हैं, तो इस आत्मा ने जब अपने सरीर को अपना माना हुआ है, मन को अपना माना हुआ है, तब उसको दुख होता है, जब इस से उपर लेबल में पहुंचता है जब जान जाता है कि सरीर है कहा है बहुतिक संसार में बहुतिक संसार क्या है दुखाले है यहां दुख ही दुख है तो वो दुख में involved होता है छमा करें प्रभू में नहीं पता मैं कितना कुछ क्लियर कर पाया पूछने कार्थ होता है कि कुछ आप अपनी बातें भी रख सकें उत्तर देना और उत्तर सही हो यह मेरी योग्यता नहीं है अभी तो मैं फिर भी प्रियास करता हूँ बात चित करने का में उद्धिश्य प्रभू की कुछ फीड़बैक मिल सकें ताकि हम अपने क्लास को कैसे और फर्दर इंप्रूव कर सकें बिल्कुल नहीं आपकी क्लास में आके अच्छा लगता है आपका मतलब आपकी क्लास में आके एक इनर्जी रहती है एक थोड़ा एक मन सा लगता है यह तो बात है बहुत धन्यवाद प्रभू ब्रार्थ ना करें कि कुछ और समझ में आया मैं और समझा सको हरे कृष्णा और कोई कुछ बताना चाहिए मैंने आपके प्रसंद को निरुट साहित नहीं किया है मैंने अपनी युग्यता बताई है सुद्धिप्ता माता जी आप से तो बात नहीं हो जो कभी हरे किर्ष्णा विष्ण जी प्रभू जी हरे कृष्णा प्रभू जी हरे कृष्णा माता है तंड़ात पड़ाम कुछ फिद्बैक दे मता जी कुछ बताएं बहुत अच्छा लग रहा है बस मैं सुन रही हूँ हरी बोल हरी बोल ठीक है मता आशिर बात बनाए रखें अस्योशेशन दे बाबू लाज सोनी परभी करते हैं हरे कर्ष्णा प्रभूजे अब समझ आ रहा है जे जे प्रभू दन्यवाद प्रभू अब दन्यवाद प्रभू दन्यवाद प्रभू और कुछ लोग जो कुछ पूश्णा चाहते हूँ कई लोगों को संकुछ होती है तो आप लोग मैसेज में भी लिख सकते हैं हम दो रोज गीटा पढ़ते है ना हम दो रोज गीटा पढ़ते हैं जी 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 परभू बहुत सुदे प्रभू हाँ गीटा जोज पढ़ने क्या चीश है प्रभू जी क्योंकि हम क्या है अब गीता ही हमें बताती है क्योंकि अग जब तक हम नहीं पड़ते हैं स्क्रिप्चर्स को तब तक हमें पता ही नहीं लगता है कि हम है कौन हमें करना क्या है बहुत सब्सक्राइब करना चाहिए जी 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 प्रभुटी विनोध प्रभुजी आप कुछ कहना चाहते है हाँ विनोध कुवार स्वर्मा प्रभुजी हरे क्रिश्ना अन्म्यूट करें प्रभु अपने को हरे क्रिश्न प्रभु अच्छा लगड़ा है बहुती सुंदर धर्निवाद प्रभु हरे क्रिश्न और कोई प्रस्ण नहीं है कुछ और बात नहीं है तो हम क्लास को एंड करेंगे विराम देते हैं वांचा कातर अभ्यस्च रिपासिं दुब्याई वचपतीता नाम पावने भ्योबैश्ण वे भ्योण मोन महाद भगवान की भाने भगवद गीता की जयओ सारे मैंशन वक्तों की जय आप सब वक्तों की जय श्रीलब प्रभुपार रचुजे तीन बार हम अधरे किश्न महाम मंत्र करेंगे सब लोग अल्मेट करके साथ में कर सकते हैं अधरे किश्ना गुर्भुजी अधरे किश्ना सभी को दंडबत प्रणाम